नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं कि जीवन में पश्चाताप करना या फिर पछतावा करना ये कितना महत्वपूर्ण होता है एक आत्मा के लिए या फिर एक इंसान के लिए। मैं आपको सच कहता हूँ कि पछतावे को या फिर पश्चाताप को पृथ्वी पर बहुत ज़्यादा महत्व दिया जाता है, क्योंकि आपने फिल्मों में भी देखा होगा कि अगर कोई गुंडा है या फिर कोई बुरा इंसान है, वो कुछ किसी के साथ बुरा करता है, लेकिन फिल्म के आखिर में वो कोई हीरो की माँ हो या फिर उसकी कोई करीबी हो, तो ऐसे लोग उसको दिल से, बड़े दिल से माफ़ करते हैं और हमें भी अच्छा लगता है कि नहीं, एक बड़े दिल से माफ़ करना चाहिए। हम उनकी बात क्यों करें, हमारे भी जीवन में ऐसे बहुत सारे आपके जीवन में भी लोग आए होंगे जिन्होंने आपके साथ कुछ बुरा हो किया होगा या फिर आपको दुख दिया होगा, जिसकी वजह से आप उस वक्त बहुत दुखी हुए होंगे, आपको गुस्सा भी आया होगा, लेकिन बाद में आपने दिल से उनको माफ़ कर दिया। हमने यही सोचा कि रहने दो, कोई बात नहीं, अभी उसको बुरा भी लग रहा है और अगर उसने माफ़ी मांगी तो और भी हम मतलब जल्दी से माफ़ कर देते हैं। तो पृथ्वी पर अगर हम देखें तो पछतावे को या फिर पश्चाताप को बहुत ही ज़्यादा मतलब एक महत्व बहुत बड़ा है, लेकिन आत्मा के लिहाज से भी पश्चाताप को बहुत ज़्यादा महत्व होता है। वो किस तरीके से होता है हम जानने की कोशिश करेंगे। समझो किसी आत्मा ने पृथ्वी पर बहुत ही बुरा काम किया और जब वो आत्मलोक में चली जाती है तो उसको अपने सारी जो गलतियां हैं वो डायरेक्टली पता चल जाती है, उसको रियलाइज़ होता है कि उसने बहुत कुछ बुरा किया है, तो इसलिए वो वहाँ पर पश्चाताप करती है या फिर वो बड़ी आत्माओं को कहती है कि हाँ मुझसे बहुत बड़ी गलती हुई है। ऐसे वक्त में ये जो पछतावा है वो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। मैं ये क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि पृथ्वी पर ऐसे भी बहुत ज़्यादा लोगों की भरमार है जो कुछ किसी के साथ बुरा करते हैं और उनको लगता भी नहीं है कि वो कुछ बुरा करते हैं। जैसे अमेरिका में जब गुलामगिरी चलती थी, स्लेवरी जब थी, तब जो गोरे लोग थे उनको ये लगता ही नहीं था कि वो काले जो लोग थे या फिर जो स्लेवरस जो गुलाम होते थे उन पर कोई अत्याचार करते हैं, ऐसा उनको लगता ही नहीं था। एक जो बेचारे निग्रो जो लोग थे, मतलब जो ब्लैक थे, उन पर उनको इस तरीके से ही देखा जाता था कि ये हमारे नौकर है, इनका जन्म ही हमारा काम करने के लिए हुआ है, तो उनको हंटर से मारो कोई भी बड़ी बात नहीं है, उनको मार भी डालो तो भी कोई बड़ी बात नहीं है। मतलब क्या है कि वो कुछ बुरा कर रहे हैं लेकिन फिर भी उनको रियलाइज़ नहीं हो रहा है, उनको दिल में आ ही नहीं रहा है कि वो कुछ बुरा करे, बुरा कर रहे हैं। इसलिए यह पछतावा बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। जो भी इंसान पछतावा करता है उसमें उसकी एक झलक होती है कि उसको अपने कर्म पे बहुत ही ज़्यादा बुरा लग रहा है, मतलब हाँ उसका मन कहीं ना कहीं ये मान रहा है कि हाँ उसने कुछ बुरा किया है। ये सबसे पहली स्टेप होती है। और दूसरी स्टेप होती है कि वो अब उस पाप से मुक्त होने के लिए कुछ कोशिश करने कोशिश करे। मतलब अगर मैं बात करूँ कि अगर कोई गोरा इंसान है, उसने किसी ब्लैक पर बहुत ही ज़्यादा अत्याचार किए हैं और अब वो जो गोरा इंसान है उसको पछतावा हो रहा है, तो ये पहली स्टेप हो गई है। हाँ, कहीं ना कहीं वो पहली स्टेप वो हो गई और वो थोड़ा सा पाप से मुक्त हो गया है उसके, क्योंकि अब उसको पछतावा हो रहा है कि उसने कुछ बुरा किया था। लेकिन सिर्फ उसको पछतावा हुआ हुआ और उसको माफ़ किया जाएगा, ऐसे इतना सिंपल या गणित नहीं है। उसको उस दुख से उभरने के लिए जो भी उसने दुख दिया है उस सामने वाले इंसान को, वो उस दुख से बाहर उसको आना ही आने के लिए उसको ऐसे दुख का सामना करना पड़ेगा। तो इस तरीके से है, इस इस तरीके से जो है वो पाप से मुक्त हो जाएंगे। तो ये जो जीवन है दोस्तों इस तरीके से है।
तो आत्मा जो है, उस आत्मा का उस वक्त पश्चाताप होना या फिर उसको समझ आना कि उसकी गलती क्या थी, इसके पछतावे को बहुत ही ज़्यादा महत्व होता है। और इस वजह से जितना हो सके हमारे भी जीवन में, जैसे बहुत बार कुछ प्रार्थना में भी कहा जाता है कि अगर हमने अब तक कोई पाप किया है या फिर हमारे हाथों से कुछ गलती हुई है तो हे ईश्वर आप मुझे माफ़ कर देना, आप हमें माफ़ कर देना। ये इसलिए कहा जाता है कि हो सकता है कि बोलते चलते भी हमारे साथ कुछ, हमने किसी के साथ कुछ बुरा किया होगा और उसके बारे में हमें कुछ अभी याद नहीं है। जैसे कभी कभी कुछ लोग प्राणियों को भी पत्थर मारते हैं, जैसे कुत्ता कोई बैठा है तो उसको कुछ पत्थर मारा और वो बेचारा चिल्ला कर जाता है और हमें लगता है कि हमने कोई बड़ा तीर मार दिया, ऐसे कुछ ज़्यादातर बच्चे वगैरह होते हैं। तो ऐसी चीज़ों से में क्या होता है कि उसने कुछ बुरा कर्म किया है लेकिन उसको अभी पता नहीं चल रहा कि उसने, मतलब हम सोच भी नहीं रहे कि इसना कुछ कोई बहुत ही कुछ बड़ा किया है, लेकिन ऐसी भी चीज़ों से जितना हो सके हम मतलब उसका पछतावा करें। बहुत लोग ये भी कहते हैं, जैसे विस्पर रत्न ने भी कहा है कि हमें ऐसे वक्त में भगवान से माफ़ी भी मांगनी होगी और हमें भगवान से ये कहना होगा कि हमारी आत्मा के लिए जो भी इसके लिए अभी अच्छा है वो आप करें। इससे क्या होता है कि वो जो पाप, समझो किसी एक छोटा मोटा एक पाप लग गया किसी को कि उसने कुछ बुरा काम किया है, और अगर हम भगवान से कहें कि ऐसे वक्त में आप हमारे लिए वो करें जो सबसे अच्छा है, तो ऐसे वक्त में क्या होता है कि उस पाप से मुक्त होने के लिए हो सकता है कि भगवान कोई रास्ता लाए वो। और ऐसे वक्त में क्या होता है कि अगर हम भगवान को समर्पित हो या फिर उस तरीके से अगर हम करने की कोशिश करें या फिर हमारी मन की धारणा उस तरीके से हो कि नहीं मैंने गलत किया है तो उसकी सज़ा मुझे ज़रूर मिलनी मिलनी ही चाहिए और जितना हो सके सर्वशक्तिमान ईश्वर मेरे साथ है, तो वो ऐसी सज़ा जब हमें मिलेगी या फिर वैसा दुख जब हमारे सामने आएगा तब हमें उतना दुख नहीं लगेगा। क्यों? क्योंकि हमने समर्पण का भाव किया है। तो इस तरीके से भी चीज़ें होती है, लेकिन इसका भी मतलब ये नहीं है कि वो दुख ही नहीं आएगा या फिर हम आसानी से उससे छूट जाएंगे। जो भी हमने दुख दिया है उसको भोग कर ही हम आगे जा सकते हैं। इसलिए हमेशा मतलब मैं आपको यही कहने की कोशिश करता हूँ कि हमारे जो कर्म है वही सबसे दुनिया में सबसे बड़ा कुछ है, तो अच्छे कर्म करना यही है दोस्तों। बाकी इससे परे कुछ भी नहीं है। अगर आत्मा लोक का हमें ज्ञान भी नहीं मिला, लेकिन फिर भी अगर हम अच्छा कुछ कर्म करने की कोशिश करें तो हम उस मतलब परे जा सकते हैं इस दुनिया के। इसलिए जितना हो सके दोस्तों, हम भी हमेशा मैं यही कहता हूँ कि मतलब अगर हम प्रार्थना में भी बोले कि हमसे भी कोई गलती हो गई है, जैसे मैं आपको रोज़ कहता हूँ कि हम प्रार्थना करें हर सुबह या फिर हर शाम को, तो उसमें भी आप ज़रूर बोलने की कोशिश करना कि मैंने अगर कुछ भी मतलब अनजाने अनजाने में कुछ पाप किए होंगे या फिर कुछ गलत काम किए होंगे, दूसरे को कुछ दुख दिया होगा, तो आप ज़रूर मतलब उसको, उसके लिए मैं पश्चाताप करता हूँ, मुझे दिल से बुला बुरा लग रहा है, और ऐसे वक्त में हमारे लिए जो भी अच्छा हो आप ज़रूर वो रास्ता हमारे सामने लाना और आप वो आप ही उस पाप से हमें मतलब सामना करने के लिए शक्ति देना और आप ही उस पाप से हमें मुक्त करना। इस तरीके से अगर हम सर्वशक्तिमान ईश्वर के सामने समर्पित भावना से अगर उन सारी चीज़ों को देखें तो वो पाप मतलब वो सारे दुख हमारे सामने कब आएंगे और कब चले जाएंगे हमें पता भी नहीं चलेगा। इसलिए कहता हूँ कि जितना हो सके ये मतलब बुरे जो कर्म है उसके लिए ही पश्चाताप इंसान को होएगा। किसी ने कुछ अच्छा किया तो उसको तो पश्चाताप होगा नहीं। इसलिए जितना हो सके आंखें खुली रख के और मतलब सोच समझ कर हमें कर्म करने होंगे। पल के लिए भी हम किसी को दुख ना दे, जितना हो सके अच्छा कर्म करें, दुनिया को हम खुशियाँ देने की कोशिश करें, जितना हो सके निस्वार्थ भावना से हम समाज में कुछ करने की कोशिश करें, हमारे जो अपने हैं उनके लिए दिल से कुछ करने की कोशिश करें। अगर वो हमारे लिए कुछ कर रहे तो उनके उस, उनको उसके लिए thank you बोले, उनके आभार प्रकट करें, जिससे क्या होगा कि उनको बहुत खुशी मिलेगी। तो ये जो जीवन है दोस्तों इस तरीके से है। पछतावा बहुत ही महत्वपूर्ण होता है एक आत्मा के लिए, एक इंसान के लिए। और जितना हो सके पछतावा, जैसे हमने पहले भी बात की कि हाँ मेरी गलती हुई है, उसका एक मानना, ये बहुत बड़ी बात होती है। तो इस तरीके से है। कुछ लोग ऐसे भी होते हैं, उनको मतलब उनको लग रहा है कि हाँ उनको कुछ गलत कर रहे हैं, लेकिन एक माफ़ी मांगना या फिर पछतावा कर रहा किया तो उनको लगता है कि अपना ईगो उनका हर्ट हो रहा है। ऐसा कोई भी बात नहीं है। आज ईगो की हम बात कर रहे हैं, लेकिन आत्मा के स्वरूप में वो ईगो मतलब हमारे सामने मतलब इस तरीके से आंखों में चुभेगा कि हमें यह लगेगा कि एक छोटी सी ईगो जैसी चीज़ के लिए हमने उससे माफ़ी नहीं मांगी या फिर ईश्वर के सामने हम नतमस्तक नहीं हुए। लेकिन आज उसके वजह से और भी उनके नेगेटिव कर्म मतलब जमा हो गए क्योंकि उनका ईगो आड़ आ रहा था। लेकिन आज जब उनके नेगेटिव कर्मा के वजह से उनके सामने दुख आएंगे तब वो ईगो उनकी मेहनत करने के लिए नहीं आएगा। इसलिए इन सारी चीज़ों के बारे में हम ना सोचें, हम दिल से उस इंसान से या फिर भगवान के सामने रहकर माफ़ी मांगे और जितना हो सके उससे जल्दी से जल्दी अगर मुक्त हो तो हमारा जो आत्मा का विकास है, जो आत्मा की जो सफ़र है, वो बहुत ही अच्छे से हम पूरा कर सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों हम अपने अगली वीडियो में किसी नए विषय को लेकर मिलेंगे। तब तक आप अपना अपने परिवार का ख्याल रखना। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ज़िंदगी की रोशनी ये एक कंसल्टेंसी है जो ऐसे लोगों को मदद करने की कोशिश करती है जिन्होंने किसी अपने को खोया है या फिर जो लोग अपने जीवन में बहुत ही ज़्यादा दुखी है। जो लोग इस संस्था के साथ जुड़ते हैं उनको इस विषय की किताबें और जानकारी भेजी जाएगी। इसके साथ साथ जो लोग पास्ट लाइफ रिग्रेशन थेरेपिस्ट के पास नहीं जा सकते, अगर वो घर पे अभ्यास कर सके, इस वजह से उनको पास्ट लाइफ रिग्रेशन की ऑडियोज़ भी भेजी जाएगी। और इसके साथ साथ ध्यान में एकाग्रता बढ़ाने के लिए कुल मिलाकर पाँच ऑडियोज़ भी उनको भेजी जाएंगी। तो जो लोग इस संस्था के साथ जुड़ते हैं उनको यह सारी चीज़ें उनके ईमेल पर या फिर व्हाट्सएप पर भेजी जाएंगी। अगर आपको इस संस्था के साथ जुड़ना है तो कृपया इस नंबर पर व्हाट्सएप करें।